होराज केंद्रिय ग्रह मंत्री अमिट शाह यूपी के दोरे पर रहेंगे पुरबांचल दोरे पर ग्रह मंत्री अमिट शाह की मजूदगी होगी और कौश्चामबी और आजमगर को करोणों की सौगात वज़ देने जा रही है CM योगी समेट कई मंत्री इस दौरान मौझूद रहने वाले हैं केंद्रिय ग्रह मंत्री अमिच्छाह आज यूपी के दौरे पर रहेंगे सिर्फ कोशामभी वासियों को पर आजमगर वासियों को भी आज पहले कोशामभी में उनके मौझूदगी होगी और उसके बाद आजमगर के तरफ उनका रुक होगा कई मंत्री और सीम योगी आदतनात उनके साथ मौझूद रहेंगे उनके इस कारेक्रम को लेकर तैयारिया जोरो शोरो से चल रही है और काफी संख्या में वहाँ पर कारेकरताओं की मौझूदगी होगी काफी संख्या में वहाँ पर आमजलता पहुँचती हुई नजर प्रवांचल को चुनाएं पुरवांचल में कोशामभी और आजमगड के दौरे पर जाएंगे सबसे बड़ी बात है कोशामभी जिस सीट पर अमजलता पहले आ रहे हैं वो सीट सुरक्षित सीट मानी जाती और ऐसे में दलित वोट को एक बड़ा मैसेश देने की कोसिस अम मंच से की जाएगी फिलाल आपको यहां के तैयारियां दिखाएं देखें अमिशा के आने को लेकर जो तमाम पुलिस के अधिकारी हैं फिलाल यहां पर बैठक करते हुए नजर आ रहे हैं सुरक्षा ववस्ता कितनी मजबूत हो उसकी तैयारियां चल रहे हैं इसके अलाव बीजेपी भी अपनी तरफ से पूरी कोसिस कर रही है और अमिशा शोसल इंजिनिरिंग के मास्टर माइंड माने जाते हैं और ऐसे में अमिशा का ये दोरा पुर्वान चल का दिखलाता है कि बीजेपी ने दोजार चौबिस के लिए अपनी तैयारी पूरी तरीके से तेज कर दी है विडियो जनरलिस मुकेस कुमार के साथ मिशांत रहे निउज इस्टेट को समभी और इस खबर पर जादा जानकारी के साथ समभादाता निशांत हमारे साथ लाइफ कर निक्ट हो गए निशांत आपके पास आएंगे किस तरह की तैयारिया है क्या तस्वीर है अभ पहर बारे बजे के बास से यहां हल चल बढ़ेगी केंद्रिग्री मंतरी अमिश्या यहां पर आएंगे इसके लावा उतर प्रदेश के मुके मंतरी योगी आदित तेनात और उनके अलावा अगर बात की जाए तो दोनों डिप्टिस हम इस कारक्रम में शामिल होंगे बीज सब बीच में रोका गया था और एक बार फिर इसको जोड सोड से मनाया जा रहा है लेकिन इसके अगर राजनितिक माइने निकाले जाएं वो बेहद हैं मुझा आते हैं खासकर कोसांबी को लेकर 2022 में विधान सबाचुनामे कोसांबी में बीजेपी का प्रदर्शन अच्छ नहीं रहा था तीनों सीटों पर बीजेपी को नुकसान हुआ था और ऐसे में केंद्रिगरी मंतरी अमिश्या अब आ रहे हैं तो 2024 के इसको एक मजबूत तयारी के तोर पर देखा जा सकता है जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि यह सुरक्षे सीट है और अमिश्या का यहां प जाकर एक मैसिज मजबूत मैसिज देना अगर इसको दलित और मुस्लिम गट जोड को तोर पर देखा जाए और बीजेपी की कोसिस को देखा जाए तो इंकार नहीं किया जा सकता है कि बीजेपी अब हर उस तबके के पास जा रही है जो 2014 में पार्टी को बड़ा फायदा प तीजे देखे जाएं तो ऐसे में बीजेपी की पूरी कोसिस यही है कि किसी भी तरीके से एक बार फिर ये सारे जो मजबूत वोट बैंक है बीजेपी के साथ जुड़ा रहा है क्योंकि समाजवादी पार्टी ने जाए एक तरफ अपनी कमेटी बना दी है दलित वोटर्स क जो आज वी कारिक्रम होने जा रहे हैं निशान तो उन कारिक्रमों के बारे भी कुछ पताईए जरा कौन-कौन से कारिक्रम होंगे जिसमें केंद्रे गिर्यमंत्री अमिर्शाह शामिल होते भी नज़र आएंगे देखें केंद्रे गिर्यमंत्री अमिर्शाह कोसामी पहुचेंगे कोसामी में कोसामी महसब में भाग लेंगे इसके अलावा लगबग 600 करोड की आसपास की परियोजना है जिनका लोकारपन या उटगाटन अमिर्शाह के द्वारा किया जाएगा और सबसे बड़ी बात है केंद्रे गिर्यमंत्री का यहां पर आना पुरवानचल को एक मजबूत मैसेज देना इसके अलावा अमिर्शाह आजमगड जाएंगे जहां पर एक संगीत विस्विद्धाले की वो नीव रखेंगे और आजमगड को और भी कई सारी योजनाओ की सोगाते देंगे यानि कि पहले कोसाम भी और फिर उसके बाद आजमगड केंद्रे गिर्यमंत्री आमिर्शाह के साथ उतरप्रदेश के मुक्यमंत्री योगी आदितरनात भी रहेंगे और अगर बात की जाए तो दोनों डिप्टी सीम भी रहेंगे यानि कि दोनों जीलों के लिए आज कई सारी सोगाते जो है केंद्रे गिर्यमंत्री आमिर्शाह के हाथों जो है वो मिलेंगी ठीक है बहुत शुक्री निशानत आपका तमाम जानकारी के लिए और लगातार आप सब्डेट सम लेते रहेंगे फिलाल शुक्री आमिर्शाह अजूपी के दोरे पर रहने वाले हैं पहले कौशांबी और उसके बाद आजमगर पहुंचेंगे केंद्री ग्रेमंत्री कौशांबी के बाद आजमगरती दोरे पर रहेंगे जोहां ग्रेमंत्री अमिर्शाह हरीहर पर गाउ में संगीत महाविध्याले का शिलन्यास करेंगे जिसके बाद नामदार पूर में जन सभास्तल पहुंचेंगे जोहां करीब 218 करोड की बासर पर योजनाओ का लुकारपन और शिलन्यास करते हुए नज़र आएंगे पूर पहुंचेंगे और लखनों पहुंचेंगे दोपेर 12 बचकर 35 मिनट पर शीतला धाम कौशामभी हैली पैड उसके बाद वो पहुंचेंगे दोपेर 12 बचकर 45 मिनट से एक बचकर 25 मिनट तर वहां पर मौझूद रहेंगे करीब 2 घंटे का प्रोग्राम है और यहां जो जनसवा इस तल है यही पर हैली पैड भी है और यहां से जाकर के हरीयर पूर जाएंगे वहां पर भी उनका छोटा सा प्रोग्राम है गाओं में भुमण करेंगे उसके बाद वो आकर के और दोबारा यहां आएंगे फिट जनसवा करेंगे और शलान्यास करेंगे जो म्यूजिक कॉलेज है उसका उनकी पूरी तुस्रक्षा व्यस्ता है हमने कड़ी स्रक्षा व् अद्रिय गरी मंत्री जी और आभी हमने मंत्री जी द्वारा ग्राम हरीयर कुर में हरीयर कुर अफ्रूप महाविक जैले की शली मधिया जाये गा उसके साथ-साथ पिर जो सभास्त थल है यही पर जल जीवन मिशन के बलाल लगद चार हजार दूसो तरोड़ी पर यो इसके अतरित पुल मिलाकर 151 और परियोजनाओं का शिलन्यास और लोकारपण और शिलन्यास की कुछ योजनाओं का उनके द्वारा गिफ्ट दिया जाएगा जिसमें हमारी 62 परियोजनाओं हैं जो की जिनका लोकारपण किया जाएगा और चवन परियोजनाओं हैं जिनका की शिलन्यास किया जाएगा